शहर में यातायात का दबाव निरंतर बढ़ रहा है। इसके चलते ही कई वैकल्पिक मार्गों पर भी यातायात का दबाव बढ़ने लगा है। हालाँकि तमाम वैकल्पिक मार्ग या तो संकेत हैं और या तो उनसे कई जगह बाट लेने है। आपको बता दें कि पोंटा साहिब मार्ग की ही बात करें तो भारतीय सैन्य एकेडमी की पासिंग आउट परेड या फिर अन्य कारणों से ही इस सड़क पर जाम की स्थिति बढ़ गई है। ऐसे में जो वैकल्पिक मार्ग है उनकी क्षमता मौजूदा यातायात का दबाव झेलने के लायक नहीं है और इस स्थिति में देखते हुए ही अब लोक निर्माण विभाग के प्रांतीय खंड ने ही कोलागढ़ और इसके साथ ही पौधा मार्ग को ही रोपण करने की कवायद शुरू कर दी है। यह मार्ग नंदा की चौकी पर ही पोंटा साहिब मार्ग पर मिला जाता है और आपको बता दें कि कोलागढ़ इसको लेकर भी मार्ग के चौड़ा हो गया और जिसके बाद से ही मुख्य मार्ग पर जाम की स्थिति में इसका प्रयोग सुगम हो सकेगा। और प्रांतीय खंड के ही अधिशासी अभियंता डीसी नोटियाल के मुताबिक कहा जा रहा है कि कोलागढ़ इसके साथ ही पौधा मार्ग पर ही एफआरआई के पिछले गेट की चहार दीवारी में ही पहाड़ बाटल नेक है और इसके साथ ही सुगम यातायात के लिए सड़क की चौड़ाई करीब 6 मीटर होनी चाहिए, जबकि यहाँ पर चौड़ाई महज 3 मीटर है। इस मार्ग की चौड़ाई बढ़ाने के लिए शासन ने ही जुलाई महीने में 5.6 करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान की थी और विधानसभा चुनाव संपन्न हो जाने के बाद ही चौड़ीकरण के काम को आगे बढ़ाया जाएगा। पौड़ी गढ़वाल जिले के एक युवक ने दवाई के धोखे में ही जहरीला पदार्थ पी लिया है, जिसके बाद वो बेहोशी की हालत में पहुँच गया और मुँह से झाग निकलता देख दोस्त ने आनन फानन उसे ऋषिकेश राजकीय अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती करवाया है। जानकारी के अनुसार सोमवार की सुबह ही जनपद पौड़ी गढ़वाल ने ही नीलकंठ निवासी गौरव पवार पुत्र विनोद पवार निवासी को उसका दोस्त अमित रावत राजकीय चिकित्सालय ऋषिकेश में ही बेहोशी की हालत में उपचार के लिए लेकर आया और उसने बताया कि गौरव पवार ने धोखे से ही दवाई समझकर जहरीले पदार्थ का सेवन कर लिया है, जिसके बाद से ही उसके मुँह से झाग निकलने लगा और उसकी तबीयत बिगड़ गई। यह देखकर वो ऋषिकेश अस्पताल में उसको लेकर आया। फिलहाल युवक का इलाज चल रहा है और पौड़ी गढ़वाल के प्रखंड नैनी डांटा में ही अंतर्गत धुमाकोट भोन मोटर मार्ग पर एक डंपर के खडट में गिरने से ही डंपर चालक घायल हो गया है और घायल घायल चालक को ही उपचार के लिए नैनीडांटा स्वास्थ्य में भर्ती करवाया गया है। जानकारी के अनुसार सामग्री से लदा एक डंपर जो था वो हुआ था। आपको बता दें कि मुँह से झाग निकलने पर ही दोस्त उसे हॉस्पिटल लेकर गया था, ऐसी जानकारी सामने आई थी। इसके साथ ही दवा के धोखे से ही ऋषिकेश में युवक ने जहर पी लिया था और फिलहाल पुलिस ने भी मौके पर पहुँच चुकी है और मामले की जाँच लगातार की जा रही है।
उत्तराखंड के कई जिलों में सुबह से धूप खिली हुई है, लेकिन कुछ ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हिमपात जारी है। रुद्रप्रयाग, टिहरी सहित कई जिलों में मौसम साफ है, जबकि कुमाऊं के बागेश्वर में हिमपात हो रहा है। कुछ क्षेत्रों में बादल भी छाए हैं। मौसम के करवट बदलने से एक बार फिर ठंड बढ़ गई है और प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में तेईस के बाद फिर बारिश और बर्फबारी हो सकती है। यह सर्दियों की आखिरी बारिश और बर्फबारी भी हो सकती है। इसके बाद मौसम में गर्मी बढ़ने का अनुमान है और प्रदेश के लगभग सभी इलाकों में इसका असर देखने को मिल सकता है। हालाँकि जाते जाते होने वाली बारिश और बर्फबारी से कुछ देर के लिए ही ठंड में इजाफा हो सकता है। मौसम विभाग की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार कहा जा रहा है कि लगभग सभी क्षेत्रों में ही पश्चिमी विक्षोभ का असर दिखाई देगा। इस दौरान गढ़वाल मंडल के उत्तरकाशी, टिहरी, रुद्रप्रयाग, चमोली जिलों में भी वर्षा हो सकती है और दूसरी ओर कुमाऊं और बागेश्वर, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, चंपावत में भी बारिश होने की संभावना बनी हुई है।